हाँ जी, गुड इवनिंग। आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि 47 लाख रुपीस की फॉर्च्यूनर आपको 24 लाख रुपीस की कैसे बढ़ सकती है, यानी कि 50% से ज़्यादा आप कैसे बचा सकते हैं। और ये जो हमारी डिस्कशन होने वाली है that is not going to be restricted to Fortuner. आप जो भी गाड़ी खरीद रहे हैं उसमें 50% से ज़्यादा आप बचा पाएंगे, प्रोवाइडेड आपको Taxation लॉज में प्ले करना आता हो। अब वो प्ले क्या करना है, कौन से वाले प्रोविजन आपको बेनिफिट करते हैं, कैसे करते हैं, सब कुछ आज वाली video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड कुछ मिसकंसेप्शंस जो कि लोगों को हैं कि जीएसटी का आईटीसी नहीं मिलता गाड़ियों पे, वो भी मैं क्लियर कर दूंगा। मिलता है, कौन से वाले पोर्शन पे मिलता है, कैसे मिलता है, क्या करना होता है, सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए video को चालू करते हैं। देखिए, पिछली video के अंदर एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको बताया था 47 लाख की कोई ना कोई फॉर्च्यूनर जिसका ऑन रोड प्राइस इतने का निकल के आता है, उसकी प्राइस की बाइफर्केशन क्या होती है, प्राइस के अंदर जीएसटी कितना इंक्लूडेड होता है, logistics, registration, FASTag, green cess वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें कितने की निकल के आती हैं। अब यहाँ पे जब भी आप टैक्सेस में पैसे बचाने की कोशिश करेंगे तो कैसे बचा सकते हैं, कब बचा सकते हैं, वो प्रोसेस आपका जो पूरा है ना उसमें मल्टीपल सेक्शंस आने वाले हैं। जैसे कि आपके सेक्शन नंबर 16 टू 21 CGST act 2017 का वो आपको बताता है आईटीसी आपको ये वाले जीएसटी पोर्शन पे कितने का मिलता है, कब मिलता है। ऐसी सेक्शन नंबर 17(5 आपको बताता है क्रेडिट ब्लॉक कब करा जाता है, वहाँ पे गाड़ियाँ कवर हो जाती हैं। ऐसे ही आपका सेक्शन नंबर 40A2 income tax act का वो बताता है कि टैक्स आप खर्चे की तरह कब क्लेम नहीं कर पाते। तो ये सारी चीज़ों की डिस्कशन हम करने वाले हैं। आईटीसी ये भी कॉन्सेप्ट आने वाला है, input tax credit again GST act का निकल के आएगा। तो ये सारी टेक्निकल टर्म्स आने वाली हैं जिनके लिए अपने आप को प्रिपेयर करने के लिए आपको क्या करना है। अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं तो क्लासेस कंप्लीट करने के बाद ये देखिएगा, प्रैक्टिकल एक्सपोजर आपको यहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए थियोरेटिकल नॉलेज आपकी थोड़ी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो पहले क्लासेस कंप्लीट करिएगा, बाद में ये देखिएगा। और अगर आप मेरे स्टूडेंट नहीं हैं तो भी पहले एक बार सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा जीएसटी को, इनकम टैक्स को, थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए, तब जाके video आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी। खैर, विद the assumption कि ये चीज़ें आपने कर ली होंगी कवर, हम video चालू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैंने आपको बताई है, 47 लाख की गाड़ी मान के चलिए ऑन रोड आपको इतने की कॉस्ट कर रही है, तो इसमें आप पहला बेनिफिट जब भी लेने की कोशिश करेंगे तो क्या लेना चाहिए आपको, जीएसटी आईटीसी लेने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जितना भी लेंगे उतना प्योरली आपका टैक्स बच जाएगा। अगर आपको 2 लाख रुपए का आईटीसी मिल जाता है तो इतना पूरा का पूरा अमाउंट आप टैक्स की तरह बचा जाएंगे। इनकम टैक्स में अगर आप यही डेप्रिसिएशन की तरह लेंगे तो इतने अमाउंट को खर्चे की तरह लेने के बाद इसका 30% 40% जो भी आप पे इनकम टैक्स रेट लगता है उतना पैसा बचा पाएंगे, यानी कि कंपैरेटिवली कम बचा पाएंगे। तो मैं पहली कोशिश क्या करूँगा, मैं जीएसटी आईटीसी लेने की कोशिश करूँगा जितना भी मिल जाता है। अब ये वाले केस में कितना मिलता है, कब मिलता है, उसकी बात करते हैं। सेक्शन 16 टू 21 के अंदर मल्टीपल कंडीशंस आपको बताई गई हैं आईटीसी लेने के लिए, आप सारी सेटिस्फाई कर जाएंगे, बस एक ही जगह पे आके अटकेंगे। कहाँ पे? 17(5 के अंदर, जहाँ पे आपको बताया जाता है कौन से केसेस में आईटीसी को ब्लॉक करा जाता है, और वहाँ पे गाड़ियाँ जिनकी सीटिंग कैपेसिटी 13 के विद इन निकल के आती है, अपटू 13 निकल के आती है, उनके केस में बोला जाता है कि आईटीसी नहीं दिया जाएगा। और फॉर्च्यूनर की बात करेंगे तो 13 से ज़्यादा की कैपेसिटी तो नहीं होती, इंडियंस बैठा लेते हैं लेकिन उतनी कैपेसिटी तो नहीं होती।
तो अगर आप इसकी बात करेंगे वाली गाड़ी की, तो इस पर आईटीसी आपका ब्लॉक हो जाता है सीधा सीधा सेवनटीन फाइव के अंदर। तो आईटीसी की बात होनी नहीं चाहिए, लेकिन होगी। क्यों होगी? क्योंकि सेवनटीन फाइव की एक्सेप्शंस भी निकल के आती हैं, तीन निकल के आती हैं। पहली क्या होती है, अगर गाड़ी जो भी आपने खरीदी है वो क्या करने के लिए खरीदी है, आगे सप्लाई करने के लिए खरीदी है। जैसे कि डीलर खरीदता है, मैन्युफैक्चरर से खरीदता है, आपको बेचता है। तो इस इंसान ने जो भी गाड़ी खरीदी है और खरीदने के टाइम पे जो भी जीएसटी पे करा है उसका आईटीसी इस इंसान को मिल जाता है। इसके केस में सेवनटीन फाइव नहीं लगाया जाता। ऐसे ही दो और केसेस निकल के आते हैं। कौन से वाले? मान के चलिए गाड़ी जो भी आपने खरीदी है क्या करने के लिए खरीदी है, ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए खरीदी है। आपने डिज़ायर खरीदी है, इनोवा, फॉर्चुनर, कोई भी गाड़ी खरीदी है, आगे लोगों को ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज देने वाले हैं ड्राइवर लगा के गाड़ी के अंदर। तो इस केस में भी गाड़ी का आईटीसी आपको मिल जाएगा, डिनाई नहीं करा जाता। और तीसरा फाइनल केस क्या निकल के आता है, गाड़ी आपने खरीदी है लोगों को ड्राइविंग सिखाने के लिए। अभी ड्राइविंग सिखाने के लिए जो भी आपने गाड़ी खरीदी है, आपका मोटर ड्राइविंग स्कूल है, यहाँ पे भी आईटीसी आपको दे दिया जाता है। तो इन तीन केसेस में मान के चलते हैं आप तीन में कहीं पे आते हैं, बड़ी खुशकिस्मत है। तो उस केस में क्या होने वाला है, आपने जीएसटी जितना भी पे करा है उसका आईटीसी आपको मिल जाता है। लेमैन लैंग्वेज में अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो आईटीसी बेसिकली क्या होता है, अगर मेरा करंट मंथ के अंदर बिजनेस में आउटपुट सर्विसेज जो भी मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, मान के चलिए ट्रांसपोर्टेशन लोगों को दे रहा हूँ, वो वाली सर्विस दे रहा हूँ, तो ये ट्रांसपोर्टेशन के लिए चार्ज करके जो भी मैंने पैसा रिसीव करा है उस पर जो भी जीएसटी पेबल निकल के आता है, मान के चलिए करंट मंथ में बारह लाख का निकल के आ जाता है। अब ये बारह लाख तो मुझे पे करनी ही थे, अगर यही महीने में मैंने गाड़ी खरीदी है और यहाँ पे मान के चलिए मुझे पाँच लाख रुपए का आईटीसी मिल जाता है, तो अब मुझे आउटपुट पे बारह लाख नहीं पे करने होंगे, सात लाख ही पे करने होंगे। यानी कि टोटल अभी भी ये सात लाख और पाँच लाख मैंने बारह लाख ही पे करे हैं। बट फ़ायदा क्या हो गया, गाड़ी पे जो पाँच लाख रुपए का खर्चा निकल के आ रहा था वो अब मेरा खर्चा नहीं रहा, क्योंकि पहले जो मुझे आउटपुट पे बारह लाख पे करने पड़ रहे थे अब बारह नहीं सात पे करने पड़ेंगे। तो मोटे मोटे तौर पे मैं ये मान सकता हूँ गाड़ी पे पाँच लाख का खर्चा हुआ ही नहीं, ये तो वैसे आउटपुट पे कुछ ना कुछ पे करना था, एडवांस में मैंने पे कर दिया। ये अगेन आपकी एक बहुत बेसिक सी डेफिनेशन निकल के आ जाती है, जहाँ पे बहुत कम टाइम में आईटीसी मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। वैसे क्लास के अंदर बहुत टाइम लगाते हैं हम ये वाले कॉन्सेप्ट पे इसको समझने में, लेकिन स्टिल बेसिक डेफिनेशन मैंने आपको दे दी। तो आईटीसी आपको मिल तो जाएगा इन तीन केसेस में, लेकिन कौन से वाले पोर्शन पे मिलेगा, this is again a very good question. क्यों? यहाँ पे दो जीएसटी आपको दिख रहे हैं। ऑन रोड प्राइस के अंदर जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस ये भी आ जाता है जो कि ये वाले रेट पे लगाया जाता है, एंड नॉर्मल वाला जीएसटी ये भी आ जाता है जो कि 28% के रेट पे लगाया जाता है। तो आपको क्या दोनों पे मिल जाएगा आईटीसी? नहीं, ये वाले पोर्शन पे नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? याद करिए सेक्शन नंबर 262 ऑफ सीजीएसटी एक्ट 2017, वहाँ पे क्या बोला जाता है, वहाँ पे आपको इनपुट टैक्स की डेफिनेशन बताई जाती है जहाँ पे कॉम्पनसेशन सेस नहीं आता है, और क्योंकि वहाँ पे ये नहीं आता तो उसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। आईटीसी किसका मिलता है? इनपुट टैक्स का मिलता है। और इसको अगर इनपुट टैक्स माना ही नहीं जा रहा तो इसका क्रेडिट आपको कैसे मिल सकता है? तो इसका नहीं मिल पाएगा उन तीन केसेस में भी। उन तीन केसेस में जो मैंने आपको बताए थे, फर्दर सप्लाई करना, ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस प्रोवाइड करना या फिर ड्राइविंग सिखाना, तीनों केसेस में आईटीसी मिलता है, लेकिन यही वाले पोर्शन का।
तो पहली चीज़ तो मैंने क्या कर ली, मैंने ये वाला जो पोर्शन है ना इसका आईटीसी ले लिया ताकि मेरा जो भी उस महीने का आउटपुट टैक्स निकल के आ रहा था उसमें से पूरा अमाउंट माइनस कर पाऊँ और ये मेरा खर्चा बने ही नहीं। तो मैंने पे इतना करा होगा लेकिन इतने अमाउंट में इतना मेरा खर्चा बनने ही नहीं वाला। पहला ये फ़ायदा हो गया। दूसरे फ़ायदे की बात करते हैं। ये अमाउंट मैंने एक और चीज़ मैंने पे करी है जो कि मेरे खर्चे का पार्ट नहीं बनने वाला। क्या पे करा है मैंने? टीसीएस पे करा है, टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स। ये जो मैंने पेमेंट करी है कितने की करी है? थर्टी नाइन टू एटी की करी है। ये फिगर कहाँ से निकल के आती है? एक शोरूम प्राइस से अगर आप वन परसेंट ये मल्टीप्लाई करते हैं तो आपकी टीसीएस वाली फिगर निकल के आ जाती है। अब इतना मैंने पे करा है, मैं कह रहा हूँ ये भी मेरे खर्चे का पार्ट नहीं है, गाड़ी की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनना चाहिए। क्यों? ये आप मान के चलिए मोटे मोटे तौर पे मेरा जो भी इनकम टैक्स निकल के आना था वो मैंने एडवांस में पे कर दिया है और साल के एंड में इसको मैं माइनस भी कर पाऊंगा। अगर मुझे साल के एंड में टेन लाख रुपीज़ वैसे पे करने थे, अब मैं ten lakh minus thirty nine two eighty pay करने वाला हूँ, तो ये खर्चे का पार्ट नहीं है। अगेन कुछ ना कुछ जो भी कल को जाके पेबल निकल के आएगा उसमें से मैं इसको भी रिड्यूस कर पाऊंगा आईटीसी की तरह, तो ये भी खर्चे का पार्ट नहीं है। ये दोनों चीज़ें पूरी की पूरी माइनस कर दी गई हैं। अब ये दोनों माइनस करने के बाद जो भी मैंने पे करा है वो तो मेरे खर्चे का पार्ट है ना, बिल्कुल वो आपके खर्चे का पार्ट है। और वो जो आपके खर्चे का पार्ट है उसमें इनकम टैक्स एक्ट में सेक्शन नंबर थर्टी टू वो आपको डेप्रिसिएशन प्रोवाइड करवा जाएगा। तो होने के वाला है, देखिए अगर आप इन तीन लोगों की बात करते हैं जहाँ पे इनको सबसे ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है टैक्स सेविंग्स में, चाहे आप गाड़ी को सप्लाई कर रहे हो, ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो या फिर आपका ड्राइविंग का स्कूल हो, तो उस केस में क्या होगा, आपने पे करा होगा इतना अमाउंट, लेकिन इतने अमाउंट में थर्टी नाइन टू एटी आपकी कॉस्ट का पार्ट बनेगा नहीं, ये एडवांस इनकम टैक्स मान सकते हैं आप मोटे मोटे तौर पे। Seven two eight five six zero ये भी आपकी कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा, क्यों? इतने का आईटीसी आपको मिल जाएगा और जो भी जीएसटी पेबल निकल के आ रहा था उतने अमाउंट को आप इतने अमाउंट से कम कर पाएंगे। अब जितना भी रिमेनिंग अमाउंट रह जाता है यानी कि three nine six seven nine zero one का, वो आपकी कॉस्ट का पार्ट है। इस पर आप डेप्रीसिएशन क्लेम करके आपके बिजनेस का जो भी इनकम टैक्स पेबल निकल के आ रहा था वो आप बचा पाएंगे। अब यहाँ पे मैंने क्या मान के चला है, यहाँ पे मैंने एज्यूम कर रखा है वाली जो भी एंटिटी है उसकी अच्छी खासी इनकम निकल के आती है, इंडिविजुअल एच यू एफ वगैरह वगैरह, उनमें से कोई ऑर्गेनाइजेशन निकल के आती है। तो इनकी इनकम कौन से रेट पे टैक्स हो रही होगी? हाईएस्ट रेट पे टैक्स हो रही होगी, यानी कि फोर्टी टू परसेंट के आसपास का जो एम एम आर निकल के आ जाता है, मैक्सिमम मार्जिनल रेट, वो वाले रेट पे इनकम टैक्स इनके ऊपर लग रहा होगा। ये वाला जो भी आपका एक्चुअली खर्चा निकल के आ गया है, इस पर डेप्रीसिएशन जब भी आप लेने लग जाएंगे तो पूरा खर्चा आप धीरे धीरे करके मल्टीपल ईयर्स में अमोर्टाइज कर पाएंगे और उस पर फोर्टी टू परसेंट के आसपास इस वाले रेट पे आप टैक्स बचा पाएंगे। एंड ये फिगर आपकी जो भी निकल के आती है वो भी जब माइनस करी जाती है फ्रॉम द टोटल अमाउंट जो भी आपने पे करा था ऑन रोड प्राइस, तो आपको पता चलेगा एक्चुअली गाड़ी आपको कितनी कॉस्ट करने वाली है। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा डेप्रीसिएशन वाला जो अमाउंट है ये आपको धीरे धीरे करके मल्टीपल ईयर्स में क्लेम करना पड़ेगा, एक बार में एक साल में नहीं मिलता। ये दोनों जो भी आपके बेनिफिट्स निकल के आते हैं ये तो आपको पहले साल के अंदर ही मिल जाएंगे, लेकिन ये आपको धीरे धीरे करके क्लेम करना होगा, लेकिन धीरे धीरे करके भी मिल तो जाएगा ना। तो जैसे जैसे आपको ये मिलता जाएगा, ये बेनिफिट भी अगर सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है तो गाड़ी आपको कॉस्ट करती है ट्वेंटी थ्री लाख रुपीज़ तक की अप्रॉक्सीमेटली। फोर्टी सेवन लाख पे करने के बाद ट्वेंटी थ्री लाख कॉस्ट करने वाली है अगर आप जीएसटी और इनकम टैक्स दोनों एक्ट्स के अंदर प्रॉपरली बेनिफिट्स को अवेल कर लेते हैं तो।
अब ये जो 47 लाख की गाड़ी आपको 23 लाख की पड़ गई है इफेक्टिवली, इसमें सेविंग्स आपकी कितने की हो गई? 24, 34, 359 इतनी की हो गई, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस। और ये अगर आप देखते हैं तो ये as a percentage of this कितना निकल के आ जाता है, 51% निकल के आ जाता है मोटे मोटे तौर पे, यानी कि आपको 51% के आसपास की सेविंग्स हो जाती है इस पर्टिकुलर केस सिनेरियो के अंदर, जहाँ पे आप इन तीनों में से कोई भी बिजनेस कर रहे हैं, इन तीनों में से कोई भी। अब आपके दिमाग में आ सकता है कि हमारी किस्मत ना इतनी अच्छी नहीं है, हम इन तीनों में से कोई भी बिजनेस नहीं कर रहे, या फिर हो क्या रहा है हमारे केस में इनकम टैक्स का जो भी रेट निकल के आता है वो 42% का नहीं निकल के आता, कुछ ना कुछ कम निकल के आता है, तो हमारी टैक्स सेविंग्स कितनी हो सकती है उसके बारे में भी बात करते हैं। बेस्ट केस सिनेरियो में मैंने आपको बता दिया 51% बचा सकते हैं गाड़ी की कॉस्ट पे, एंड गाड़ी वो आपकी ज़रूरी नहीं है कि फॉर्चुनर ही होनी चाहिए, कोई भी गाड़ी हो सकती है। अब बात कर लेते हैं वर्स्ट केस सिनेरियो की। एग्जाम्पल के तौर पे आप इन तीनों में से कोई भी बिजनेस नहीं कर रहे तो आईटीसी आपको नहीं मिलने वाला, और अगर आप इनकम टैक्स की बात करेंगे तो उसमें रेट जो भी निकल के आ रहा है वो आपका 42% के आसपास का नहीं निकल के आ रहा। क्यों? आप 5 करोड़ से ज़्यादा जब कमाते हैं पूरे साल में मिला के, तब आपका 42% के आसपास का रेट निकल के आता है इंडिविजुअल की कैपेसिटी में। मैं कह रहा हूँ 5 करोड़ से ज़्यादा नहीं कमा रहे होंगे, 10 लाख से ज़्यादा तो कमा रहे होंगे ना। अगर 10 लाख से ज़्यादा आप कमा रहे होंगे तो उस केस में 30% का रेट ये तो आपके ऊपर ट्रिगर हो चुका होगा, जो कि सेस मिला के 31% से कुछ ना कुछ ऊपर ही निकल के आता है। तो 31% सेफली इतना एज्यूम कर लेते हैं। अगर आप कह रहे हैं 10 लाख से भी कम की इनकम निकल के आ रही है आपकी, उससे भी कम रेट लगाना चाहिए यहाँ पे, तो उस केस में आपको गाड़ी खरीदनी नहीं चाहिए आइडियली। अगर आपकी 10 लाख से ज़्यादा की इनकम निकल के आती है, एनालिसिस उस केस में करा जाता है कि उसमें आप टैक्स सेविंग्स कितनी की कर पाएंगे। टैक्स पेबल तो होना चाहिए ना सेव करने के लिए। तो वर्स्ट केस सिनेरियो में भी इतना आपका effective rate of income tax निकल के आ जाना चाहिए। अब ये वाले केस में क्या होने वाला है उसके बारे में बात करिए। देखिए 47, 35, 741 ऑन रोड प्राइस निकल के आ रहा था, आपने पे कर दिया है। अब उसमें क्या क्या चीज़ें आपको माइनस करने को मिलेंगी जिसकी वजह से इफेक्टिव कॉस्ट आपकी 32 लाख के आसपास की निकल के आ सकती है। पहली चीज़ 39,280 ऊपर भी माइनस करी थी, नीचे भी माइनस कर रहे हैं। ये क्या है? टीसीएस वाला पोर्शन पहले भी मेरे खर्चे का पार्ट नहीं था, अभी भी खर्चे का पार्ट नहीं है, इस वाले इंसान को भी क्रेडिट मिल जाता है। दूसरी चीज़ जो कि हमने ऊपर माइनस करी थी बट यहाँ पे माइनस नहीं कर पा रही, वो क्या है? 728560 यानी कि जीएसटी वाला पोर्शन। इन लोगों को आईटीसी नहीं मिलेगा क्योंकि सेक्शन नंबर 17(5 ब्लॉक कर देता है और आप एक्सेप्शन के अंदर कहीं पे भी नहीं आ रहे। तो यहाँ पे आईटीसी वाला पोर्शन हमें हटाना पड़ेगा यहाँ से, और हटा के ये कहाँ पे पहुँचाना पड़ेगा, हमारी कॉस्ट का पार्ट बनाना पड़ेगा, जिस पे हमें क्या मिलेगी, डेप्रिसिएशन मिलेगी। अब डिप्रिसिएशन कितनी मिलेगी उसके बारे में बात कर लेंगे, लेकिन आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए। This is section in the income tax act 40A2 जो कि क्या बोलता है, वो कहता है टैक्स एफएसएस आपने जो भी पे करा होगा वो आपके खर्चे का पार्ट नहीं बन सकता, वो आपको डिडक्शन की तरह अलाउ नहीं करा जाएगा। तो ये वाला पोर्शन हमने यहाँ पे ऐड क्यों कर दिया, ये तो हो ही नहीं सकता। 40A2 के अंदर स्पेसिफिकली बोला गया है टैक्स और सेस जो भी आप पे करते हैं प्रॉफिट्स के ऊपर यानी कि इनकम के ऊपर, वो आपकी कॉस्ट का पार्ट नहीं बन सकते, उस पर आपको कोई भी खर्चा नहीं मिलेगा। यानी कि इनकम टैक्स की बात करी जा रही है, उस पर खर्चा आपको नहीं मिलता, डिडक्शन नहीं मिलती, लेकिन बाकी टैक्सेस के लिए मिल जाती है। तो 40A2 is not going to be a hindrance, वो आपके लिए दिक्कत नहीं निकल के आएगी। तो ये वाला पोर्शन जो भी आपको खर्चे की तरह नहीं मिला था, अब आप इसको माइनस नहीं करने वाले, तो इसमें से इसको माइनस करके जो भी आपका एक्चुअल खर्चा हो गया है वो कितना निकल के आता है, इतना निकल के आ जाता है। और इतने पे अगेन एज्यूमिंग कि आप 10 लाख रुपए से ज़्यादा तो कमा ही रहे होंगे, आपकी 10 लाख के ऊपर की जितनी भी इनकम निकल के आती है उस पर रफली 31.2% इतने का इनकम टैक्स लग रहा होगा।
तो ये वाली फिगर पे ओवर द ईयर्स आप डेप्रिसिएशन ले लेके मान के चलिए पूरा का पूरा खर्चा अमोर्टाइज कर जाते हैं, तो 31% ऑफ दिस ये भी आप माइनस कर पाएंगे, वो भी आपके खर्चे का पार्ट नहीं बनेगा। इनकम टैक्स जो भी पेबल निकल के आ रहा था अब उतने ही अमाउंट से रिड्यूस हो जाएगा जितना आप यहाँ पे खर्चे की तरह ले जाएंगे और उस पर टैक्स बचा जाएंगे। सो 31% ऑफ दिस ये भी माइनस करा जा सकता है। तो इसमें से ये और ये माइनस करने के बाद जो फिगर निकल के आती है वो आपको यहाँ पे दिखाई गई है, विच इज़ रफली 32 लाख रुपीज़। और इन दोनों के बीच में डिफरेंस देखेंगे कितने का निकल के आता है, इतने का निकल के आता है, which results in an effective saving of 31%। तो इतना आप टैक्स बचा सकते हैं। अब यहाँ पे दो क्वेश्चंस निकल के आते हैं। पहली चीज़, बिजनेसमैन के बारे में तो बात कर ली, वो 31% से लेके 51% इतना बचा सकते हैं गाड़ी की कॉस्ट पे। What about the salaried people, क्या वो कुछ बचा सकते हैं? बिल्कुल बचा सकते हैं, लेकिन उनके बचाने का तरीका जो निकल के आता है Taxation लॉज में प्ले करके, वो बिल्कुल ही डिफरेंट तरीका निकल के आता है। उनके तरीके की किसी और वीडियो में बात करेंगे, नहीं तो ये वाली वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और इसके साथ साथ मैं आपको अगली वीडियो के अंदर एक और चीज़ बताने वाला हूँ। गाड़ियाँ खरीदने के टाइम पे ना, हम इंडियंस का एक ट्रेंड है, हम बहुत बार ना गाड़ियों का लोन लेने के टाइम पे हिचकिचाते नहीं हैं, गाड़ियाँ काफ़ी बार फाइनेंस करवा ही लेते हैं, नहीं करवानी चाहिए। जितना अवॉइड कर सकते हैं कार लोन को करना चाहिए। क्यों? गाड़ियों के लोन आपको मिलेंगे 6, 7, 8% पे, मैं आपको यही लोन दिलवा सकता हूँ 2% पे, अगेन Taxation लॉज में प्ले करके। क्या करा जाता है, कैसे करा जाता है, इतने रेट पे आपको लोन कैसे मिल सकता है, उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे, लेकिन अगली वीडियो के अंदर करेंगे। ये वाली वीडियो में कोई भी अगर आपका डाउट निकल के आ रहा है कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं कमेंट में ही आपको रिप्लाई करके बता दूंगा कि उसका रिप्लाई क्या होना चाहिए। एंड ये जो भी हमारी इंटरेस्ट वाली डिस्कशन रह चुकी है वो अगली वीडियो के अंदर कर लेंगे। चलिए, take care of yourself, good night, bye bye.